Hey guys, welcome to IndianCoding dot com. इस लेक्चर में हम बात करेंगे स्टैट परसेंटाइल की, स्टैटिस्टिक्स परसेंटाइल के बारे में, ठीक है। तो क्या है, जो परसेंटाइल जो है वो स्टैटिस्टिक्स के अंदर यूज़ होती है कि हमारा जो डेटा है उसको हम किस कितने परसेंट पर डिस्क्राइब कर सकते हैं, कि हमारे पास जो डेटा आ रहा है, ड्यूरेशन आ रही है या फिर जो भी आ रहा है, हम उस पर मतलब इतने परसेंट हमारे पास उसमें क्या चांसेस हैं, ठीक है। तो हम इसमें देख सकते हैं कि हम देख सकते हैं कि मतलब अगर जो परसेंटाइल का क्या मतलब होता है, इसमें परसेंटाइल हमें एक नंबर देता है, ऐसा एक नंबर जो मतलब ये चीज़ दिखाता है कि जो बाकी की जो हमारे पास वैल्यूज़ आई हैं वो उससे कितनी कम है, ठीक है। आगे देखते हैं, ठीक है। अब हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, ठीक है। अब जो 25 परसेंटाइल जो है एवरेज पल्स का, मतलब 25% जो ट्रेनिंग सेशन है उसमें एवरेज पल्स है 100 बीट्स पर मिनट, ठीक है, और लोअर हो सकती है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि हम देख सकते हैं कि अगर हम इसे फ्लिप करें, हमारे स्टेटमेंट को फ्लिप करें, तो जो 75% जो हमारे जो सेशंस हैं उसमें हमारी एवरेज पल्स जो है वो 100 बीट्स पर मिनट या उससे हायर हो सकती है, ठीक है। मतलब 25 बीट्स पर मिनट में क्या है, या तो 25% में क्या है, या तो 100 बीट्स पर मिनट होगी या उससे कम होगी। और अगर इसे फ्लिप करें स्टेटमेंट को, इसका मतलब निकलेगा कि 75% सेशंस में हमारी जो है बीट है, हार्ट बीट है, वो या तो 100 बीट्स पर मिनट है या फिर उससे ज़्यादा है, ठीक है। तो और अगर दूसरा स्टेटमेंट देखें 75% परसेंटाइल वाला जो देखें एवरेज पल्स में, तो उसमें क्या हो सकता है कि 75% जो परसेंटाइल है, मतलब 75 परसेंटाइल में जो हमारा जो ट्रेनिंग सेशन है उसमें हमारी जो हार्ट एवरेज पल्स है वो या तो 101 है या उससे कम है। देख सकते हैं आप इस वाले एग्जाम्पल में, ठीक है। देख रहे हैं आगे आप 50% और 75% वाला देखिए एवरेज पल्स 105 या 111, ठीक है। तो या तो 101 है या उससे कम है, ठीक है। तो अगर हम इस स्टेटमेंट को चेंज करें, इसे फ्लिप करें इस पिछले स्टेटमेंट की तरह, तो जो 25 परसेंटाइल जो है, 25% जो है हमारी ट्रेनिंग सेशन, उसमें क्या है, हमारी जो एवरेज पल्स है वो 111 बीट्स पर मिनट या उससे हायर है, ठीक है। अब माने चलते हैं, अब टास्क है कि हमें पता करना है टेन परसेंट, टेन परसेंटाइल पता करनी है हमें मैक्स पल्स की, ठीक है। तो उसके लिए हम एक Code यूज़ करेंगे जिसमें हम क्या है, पहले तो नमपाई लाइब्रेरी को इंपोर्ट कराएंगे एज एन पी, ठीक है। अब उसे हम मैक्स पल्स को रखेंगे, मैक्स पल्स निकालनी है हमें, तो मैक्स पल्स एक हमने वो बना लिया वेरिएबल, उसके अंदर से फिर उसके बाद क्या किया equals to full health data, फिर उसके बाद उसमें ब्रैकेट के अंदर मैक्स पल्स, मतलब उस डेटा के अंदर जो मैक्स पल्स वाला जो सेशन है, सेक्शन है, उसे निकाल लिया हमने इस वेरिएबल के अंदर मैक्स पल्स के नाम से जो हमारा वेरिएबल है, ठीक है। फिर हमने परसेंटाइल 10 के नाम से एक वेरिएबल बनाया, फिर एन पी डॉट परसेंटाइल लगाया। नमपाई जो लाइब्रेरी है उसके अंदर एक फंक्शन आता है परसेंटाइल निकालने के लिए, परसेंटाइल के नाम से, ठीक है, एन पी डॉट परसेंटाइल, उसमें फिर हमने अपने वेरिएबल का नेम कॉमा कितने परसेंटाइल हमें निकालना है, ठीक है, फिर 10% तो हमने फिर उसे प्रिंट करा लिया, ठीक है। तो अब हम उसे प्रिंट कराएंगे तो हमारी जो वैल्यू आएगी वो होगी 120, ठीक है। 10 परसेंटाइल जो होगा मैक्स पल्स का वो आएगा 120। इसका क्या मतलब होगा, जो हमारे 10% जो ट्रेनिंग सेशंस हैं उसमें जो है हमारी मैक्स पल्स जो है वो या तो 120 है या उससे कम है, ठीक है। और तो इस लेक्चर के लिए बस इतना ही। Hope you got all the points in the lecture and still if you have any queries you can put it in the Q and A section. Thank you.